हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो हमारा मैच रहेगा Manchester Originals versus Wales Fires के बीच में, वेल्स फायर के बीच में कैसे कुछ इस मैच के रिलेटेड सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, कौन से आपको कप्तान बनाने हैं, कौन लाइक आपको वाइस कैप्टन बनाने हैं और कौन से कौन से ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि ये मैच स्मॉल लीग से ज़्यादा ग्रैंड लीग खेलने के लिए मैं बोलूँगा ज़्यादा अच्छा है। थोड़ा सा रिस्की बनता है क्योंकि स्मॉल लीग में, इस वजह से तो ग्रैंड लीग खेलने का ज़्यादा ट्राई करना। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से करने हैं सब चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके साथ में डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को आपको आखिर तक देखना है, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। स्किप अगर, स्किप अगर आप करते हो कहीं पर भी तो मैं बोलूँगा इंपॉर्टेंट पॉइंट इंपॉर्टेंट प्लेयर आप वो मिस कर सकते हो, सो स्किप करके बिल्कुल नहीं चलना। एट the end अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना ताकि आप आगे आने वाली वीडियोस लाइव सेशन बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। साथ ही साथ Telegram Channel भी ज्वाइन करना है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो फटाफट से जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक से ज्वाइन कर लो। काफ़ी सारे गिव अवेज, टीम्स, अपडेट सब आपको वहाँ देखने को मिलेगी, तो फटाफट से जाके ज्वाइन जरूर कर लेना। अब आते हैं अपने मैच के ऊपर कि मैच की क्या कुछ कहानी रह सकते हैं। देखो दोनों टीम्स सीजन के शुरुआत में ही हार चुकी है, ठीक है, तो कोई चेंजेस ये कर सकते हैं, हो सकता है इनकी टीम में चेंजेस या कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें कर जाए। बाकी ये मैच का कॉम्बिनेशन बनाना भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिस्की बनता है, तो इस वजह से बोल रहा हूँ मैं स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सा रिस्की मैच है। भाई ग्यारह बजे रहेगी ओल्ड ट्रैफर्ड Manchester में जो मैच है वो आपको देखने को मिलता है, मैच नंबर सोलह। उसके बाद में आते हैं इनके Pitch report के ऊपर। Pitch report में आपको वैसे ही बता देता हूँ क्या है क्या नहीं है आज के लिए। तो देखो जब Pitch की बात करूँ तो लास्ट सीजन जो इस ग्राउंड पर मैचेस हुए थे ना, दो तो बारिश की वजह से धुल गए थे, दो मैचेस तो लाइक बोलो कि हुए ही नहीं थे इस तरीके से। दो जो हुए थे वो हुए थे काफ़ी लो स्कोरिंग मैचेस। The hundred की मैं बात कर रहा हूँ, टी ट्वेंटी वगैरह के नहीं, तो the hundred वाले मैचेस होते काफ़ी लो स्कोरिंग होता है। बट इस सीज़न ये ग्राउंड पूरे तरीके से चेंज हो चुका है, पूरी Pitch मैं बोलूँगा चेंज कर दी है। कैसे? क्योंकि अब जो मैचेस इसमें देखने को मिल रहे हैं, जो दो मैचेस एक सौ साठ बना है, एक सौ नब्बे बना है, अब टोटल बहुत ज़्यादा बन रहा है। तो आज के लिए भी आपको जो टोटल है वो काफ़ी एक अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। यहाँ तक कि एक सौ नब्बे बने वो चेज भी हो गए, ठीक है, टू प्रिसाइज मेरे को याद नहीं, एक सौ नब्बे थे, वन एटी नाइन थे, वन एटी सेवन थे, ऐसा कुछ स्कोर था, बट वो चेज भी हो गया था। The hundred के इस ग्राउंड पर बात करें, टोटल तो छः मैचेस हुए बट दो नो रिजल्ट रहे, तो टोटल देखा जाए तो चार मैचेस खेले गए, एक जीता बैटिंग फर्स्ट ने, तीन जीता बैटिंग सेकंड ने। और जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर अगर बड़ा स्कोर भी बनता है ना तो भी वो टारगेट जो है काफ़ी हद तक चेज हो जाता है। उसके बाद में आते हैं आज के लिए हमारी जो प्लेइंग इलेवन है Manchester ओरिजिनल्स की तरफ से, तो उसमें सबसे पहला तो आपको नाम देखने को मिलता है जोश बटलर का, जिनकी फॉर्म ठीक है, तीन मैच में से दो में रन बना दिए, एक में फ्लॉप गए हैं। उसके अलावा फिल सोल्ट है जो लाइक एटलीस्ट पहले मैचेस के बाद में ना दोनों मैचेस में अच्छे चले हैं। इस मैच में पूरी उम्मीद रही क्योंकि कहीं ना कहीं एक बैटिंग पैराडाइज अभी के लिए विकेट दिख रही है पूरे तरीके से। उसके बाद में वेन मैडसन, लोरी इवांस, ये दो प्लेयर्स हैं जिनके बैटिंग ऑर्डर के साथ में पूरी पूरी छेड़खानी जो है टीम करती है। मैडसन को ये खिला लेते हैं, ठीक है, ऐसा होता है कि अगर ओपनिंग पार्टनरशिप जल्दी टूट गई तो मेडसन आ जाते हैं, ठीक है, ऐसा होता है अभी तक जो दो तीन मैचेस में देखने को मिला है, मेडसन आ जाता है। अगर ओपनिंग पार्टनरशिप अच्छी चल गई जो कि पिछले मैच में चली थी, तो उस हिसाब से फिर ये रसल को बुला लेते हैं, लोरी इवांस को बुला लेते हैं, ट्रिस्टन स्टब्स को ऊपर भेज दिया जाता है। और ऐसा भी हो सकता है कि मेडसन की बैटिंग आए ही ना, क्योंकि पोल वोल्टर भी हिटिंग कर लेते तो पोल वोल्टर को भी भेज सकते हैं। तो इस वजह से वेन मैडसन और लोरी इवांस कहीं ना कहीं थोड़े थोड़े रिस्की पिक जरूर बनते हैं आज के लिए, क्योंकि ओपनिंग पार्टनरशिप चल तो रही है, टीम चाहे मैचेस ना जीत रही हो, बट इनकी ओपनिंग चल रही है पिछले दो मैचेस से, एंड उसके उसी वजह से वेन मैडसन और लोरी इवांस आपके लिए जो है कहीं ना कहीं रिस्की बनता है कि बैटिंग आएगी नहीं आएगी। रसल काफ़ी सेफ पिक है, हालांकि उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया, बट एज एन ऑलराउंडर है तो अपनी टीम में तो रखें। कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का देख सकते हो तुम, बनाना है नहीं बनाना है, कोई इतनी ज़्यादा एक ज़रूरत देखने को मिलती नहीं कि रसल को कैप्टन बनाए, बट हाँ टीम से मिस नहीं कर सकते रसल जैसे खिलाड़ी को। उसके बाद में आते हैं इधर से ट्रिस्टन स्टब्स। लास्ट मैच भी इन्होंने बॉलिंग की थी, बट एक चीज़ बता दूं कि बॉलिंग काफ़ी कम की थी लास्ट मैच में। इस मैच में पूरी कराई, इस मैच में थोड़ी सी कम बॉलिंग की और रन बनाए थे 27, तो ठीक ठाक है, एटलीस्ट लाइक सही फॉर्म में तो दिखे, थोड़ी हिटिंग तो अच्छी करते हुए दिखे थे। तो कहीं ना कहीं आपके लिए ये एक ऐसा डिफरेंशियल प्लेयर हो सकता है। स्टब्स बहुत कम खिलाड़ी, बहुत कम आपके अपोनेंट लाने वाले, तो एज अ डिफरेंशियल पिक आप स्टब्स को यूज़ कर सकते हो। जहां वेन मैडसन लोरी इवांस नहीं लोगे वहां स्टब्स आपके काम आ सकता है। उसके बाद में पोल वोल्टर है, पहला मैच में बनाए तेईस, उसके बाद में सेकंड मैच में बॉलिंग कराई, रन दिए सर तीन, इस मैच में बैटिंग आई नहीं, ठीक है। और पोल वोल्टर को पता है ट्वेंटी थ्री जिसमें बनाए थे, इसमें क्यों यूज़ किया गया था, क्योंकि ये हिटिंग अच्छी करता है। लास्ट मैच में इस बंदे को हिटिंग के लिए नहीं भेजा गया, लोरी इवांस को भेज दिया। ये कुछ इनका अलग ही चल रहा है कि लोरी इवांस यहाँ पर आ गए थे, जबकि पहले मैच में भी लोरी आने थे तो पोल वोल्टर भेजा, यहाँ पोल वोल्टर आना था तो लोरी इवांस को भेज दिया। तो इनका अलग ही कंफ्यूजन चल रहा है जोश बटलर के दिमाग में भी। तो बैटिंग ऑर्डर प्रेडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है इनका। उसके बाद में पोल वोल्टर रख सकते हो, अभी लाइक एज यूजुअल बॉलिंग तो कर ही रहा है, तो एक बॉलिंग से आपको जरूरी फ़ायदा दे सकता है और लेफ्ट आर्म मीडियम में डालता है। उसके बाद में सीन एबट है, देन अच्छे चल नहीं रहे हैं, सीन एबट के भी एक एक विकेट के साथ में दिख रहे हैं। लास्ट मैच तो लाइक विकेट लेस भी गए थे। उसके बाद में Tom Hartley slow left arm orthodox एक एक विकेट लेता हुआ दिख रहा है ये, बट आई थिंक कि आज का जो मैच रहेगा ये पिचेस के लिए थोड़ी सही है, हालांकि मार पड़ सकती है, बढ़िया तरीके से पड़ सकती है, मैं बोलूँगा रन ज़रूर देगा, बट विकेट लेने के चांसेस टॉम हार्टले के आज के लिए थोड़े ज़्यादा बनते हैं। तो एक तो पहला डिफरेंशियल स्टब्स है, सेकंड डिफरेंशियल आपके लिए टॉम हार्टले है इस टीम से। उसके बाद में फ्रेड क्लासन काफ़ी सही ठीक ठाक है, एक एक विकेट निकाल रहा था, लास्ट मैच में विकेट लेस गया बट निकाल सकता है आज के लिए एक विकेट। उसके बाद में इधर से मैट पार्किंसन, ये इस ग्राउंड पर हाईएस्ट विकेट टेकर है और डेफिनेटली ले लेना अपनी टीम में, पार्किंसन यूजफुल हो सकते हैं। तो ये तो हो गई आज के लिए हमारी जो Manchester ओरिजिनल्स की बात है। दो डिफरेंशियल बता दिए, बाकी जितने सेफ प्लेयर थे बटलर, सोल्ट को आप रख सकते हो, इधर से फिर रसल को रख सकते हो, ट्रिस्टन स्टब्स आपके पास में डिफरेंशियल हो सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में हार्टले और यहाँ से परकिंसन रखकर चल सकते हो, बट दो स्पिनर अगर ना रखो तो फ्रेड क्लासन और परकिंसन रखोगे तो भी काम बन जाएगा। सीन एबट को लेने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में, बाकी अगर लेना हो तो यस ले सकते हो, कोई ज़्यादा बड़ी लाइक टेंशन नहीं है।
बस कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बैटिंग में या फिर बॉलिंग सेक्शन में थोड़ी छेड़खानी करनी पड़ेगी। बाकी उसके बाद में बात करते हैं वेल्स फायर की आज की टीम के बारे में। तो इधर से टॉम बेंटन है, पहला फेल, दूसरा मैच फेल, तीसरे मैच बनाए चवालीस। उसके बाद में सबसे बड़ा धोखेबाज है जो क्लर्क, पिछले चार मैच ही बंदा तीन बार जीरो पे आउट हो चुके हैं, तीन बार जीरो पे, और एक बार बनाई इसने थर्टी सेवन। तो अब इसको ले ना ले ऐसा ही कुछ चल रहा है। देखो एक बार ये रन बनाता है उसके बाद फ्लॉप होता है, फिर एक बार रन बनाता है फिर दो मैच फ्लॉप हो। इसमें एक मैच में रन बनाए तो इस मैच में चल भी सकता है, फ्लॉप भी हो सकता है। टीम में रखना हो तो रख सकते हो, एज अ सेफ ही बनेगा, क्योंकि last to last match run बनाकर गए ना तो कहीं ना कहीं सेफ पिक ही है। बट मैं उतना ही लाइक एक रिस्की भी मानता हूँ। तो जो भी लोग रिस्क ले सकते हो, जिनको एकदम रिस्क रिस्क से इश्क है, तो भाई तुम जो क्लार्क को हटा दो अपनी टीम से, और जो लोग सेफ जाना चाहे वो क्लार्क को रख लो अपनी टीम में, सीधा सिंपल है। बेंटन को हटा भी सकते हो, रख भी सकते हो, इसका फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है। मे भी मैं इसको अपनी टीम से हटा सकता हूँ, बेंटन को यहाँ से अपनी टीम से हटा भी सकता हूँ, क्योंकि ओपनिंग पार्टनरशिप चल नहीं रही, कोई ना कोई एक जल्दी आउट होता ही है इनमें। पिछले तीन चार मैचेस में ये काम हो चुका है। उसके बाद में सैम हैन है, ज़्यादा अच्छी रिसेंट फॉर्म तो मेरे को दिखी नहीं है इनकी टी ट्वेंटीज़ में। बाकी लास्ट मैच ट्वेंटी थ्री बनाकर गए तो रखना हो तो रख सकते हो कि नंबर तीन पर आएगा। इस सिर्फ एक रीज़न है नंबर तीन पर आएगा लेने का, बाकी कुछ रीज़न नहीं है सैम हैन को। उसके बाद में बेन डकेट, आज कोई जब कोई नहीं चलेगा तो आई थिंक बेन डकेट आज अपना कमाल ज़रूर दिखा सकता है। एक थर्ड डिफरेंशियल टीम में तो हर कोई लाएगा, बट डिफरेंशियल जाने के लिए आप क्या कर सकते हो, एज अ वाइस कैप्टन आज बेन डकेट को यूज़ कर सकते हो। मेरा वाइस कैप्टन पर्सनली है आज के लिए बेन डकेट, मैं कहूँगा कि ट्राई आप भी कर सकते हो अगर आपको बेन डकेट को ट्राई करना है तो। अदरवाइज जोश बटलर, रसल जैसे खिलाड़ी है आपके पास में कैप्टन वाइस कैप्टन करने को, बट दुनिया से हटके जाना हो तो बेन डकेट ट्राई कर सकते हो आजकल। उसके बाद में डेविड मिलर है, लास्ट मैच बना है थर्टी फाइव। उसके बाद में इधर से हमारे पास में जोश कोब है, इतनी बुराई की थी कि बॉलिंग नहीं कर रहा और लास्ट ही मैच बॉलिंग करा दी, और वो भी शुरुआत में ही ओवर दे दिए थे, जिसमें कि एक विकेट लेके वापस आज के लिए लाइक शुरुआत कर सकता है बॉलिंग की, क्योंकि सामने फिल सोल्ट है जो अगेंस्ट स्पिनर उतना अच्छा नहीं खेलता है, तो आउट होने के चांस रहेंगे, और साथ ही साथ जोश बटलर भी, ठीक है, तो इस वजह से हो सकता है कि जोश कोब से शुरुआत में वापस से बॉलिंग कराई जाए। ड्वेन प्रिटोरियस जीरो तीन एक, इसमें बॉलिंग कराई नहीं, एक दो, रिसेंट फॉर्म काफ़ी सही है, बट आते ही इन्होंने विकेट निकाला नहीं है। उसके बाद में एडम जैम्पा के दिन भी सीन है, बट जैसे ही चल रहे, सारे ऑस्ट्रेलियंस के दिन खराब चल रहे एक्सेप्ट डैनियल सैम्स, ठीक है। एडम जैम्पा भी एक एक विकेट के साथ ही गुजारा कर रहा है, बाकी ज़्यादा कुछ देखने को मिला नहीं है। रखना हो तो रख सकते हो, टीम कॉम्बिनेशन में अगर आपके सही बैठ जाए तो, अगर हटाओगे तो भी कोई ज़्यादा बड़ी दिक्कत आएगी नहीं, क्योंकि इनकी जगह पर जो भी प्लेयर लोगे ना वो भी एटलीस्ट पच्चीस तीस पॉइंट दे ही जाएगा। स्क्रिम शो आपके लिए आज के लिए बेटर हो सकते हैं प्लेयर, अगर आप स्क्रिम शो को टीम में मैनेज कर पाओ तो, ठीक है, ज़रूर रख लेना, अच्छा पिक है आपके स्मॉल लीग के लिए, एक कंपलसरी पिक भी बन जाता है। विकेट वगैरह काफ़ी सही निकाल रहा है पिछले तीन चार मैचेस से।
जैक बोल आई थिंक ये जो फॉर्म चल रही थी ना, ये तीन तीन चार चार विकेट वाली है कहीं ना कहीं अब खत्म हो गई है। एक ज़ीरो और लास्ट मैच में भी सिर्फ एक ही विकेट इनकी तरफ से देखने को मिला है। ट्राई कर सकते हो अगर रखना हो तो। बाकी जहाँ तक मैं मानता हूँ आज के लिए रखना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, रिस्क लेना हो तो रखो, ना लेना हो तो हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है। डेविड पेन आपके लिए सेफ पिक बनता है। ये दिख रहा है कि हाँ पिछले दो मैच से अच्छी बॉलिंग कर रहा है, लास्ट मैच मैंने पर्सनल देखा बॉलिंग काफ़ी सही की थी, तो अच्छी बॉलिंग कर रहा है तो विकेट मिलने के चांसेस भी उतने ही रहेंगे, तो डेफिनेटली टीम में रखकर इनको भी चल सकते हैं। तो इस टीम से देख लो कौन कौन से लेने वाले प्लेयर थे, जो क्लार्क, सैम हेन, बेन डकेट, उसके बाद में इधर से प्रिटोरियस आप ट्राई कर सकते हो, देन उसके बाद में स्क्रिमशो एंड डेविड पेन, ये आपकी टीम के लिए अच्छे हो सकते हैं। बाकी जिनका नहीं बताया वो या तो रिस्की है या टीम से हटा सकते हो, या ना लोगे तो भी चल जाएगा, लोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। बाकी बेंच प्लेयर्स की बात करें इस टीम से, Manchester के पास में स्टैनले है, इधर से टर्नर विन के पास में Tom Lammonby, Richard Gleeson, Colin Ackermann and Calvin Harrison, इनके पास में बेंच प्लेयर्स अभी रखे हैं, ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं किसी प्लेयर को। उसके बाद में इनके पास में नूर अहमद है, ओली पोप, रैन हिगिंस को लास्ट मैच में हटाकर वेन प्रिटोरियस को लाए थे ये। बाकी जैकब बेथल है, क्रिचले है और लुइस डिप्लो है। हाँ ये क्रिचली को जरूर ट्राई कर सकते हैं अगर लाइक ये ट्राई करना चाहे तो, जोश कोप की जगह पर या तो क्रिचली ला सकते हैं या फिर लुइस डुप्लो ला सकते हैं, ठीक है, कोप की जगह पर। ये इनके पास में है ऑप्शंस। तो ये रहेगी आज के लिए लाइक दोनों हमारी टीम्स। बाकी उसके अलावा बात करें Manchester के, तो इनका अपने ही होम ग्राउंड पर Manchester ओरिजिनल्स का लाइक Manchester के ग्राउंड पर ही ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है नहीं, छः में से सिर्फ एक जीते, तीन हारे हैं और दो मैच आपको लाइक हारते हुए दिख जाते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा सॉरी दो मैच इधर से नो रिजल्ट है, बाकी तीन हारते हुए दिख जाते हैं, तो ज़्यादा कोई अच्छी फॉर्म में तो है नहीं इधर से। लाइक ओरिजिनल्स की बात की जाए तो वेल्श फायर अब तक एक भी मैच इन्होंने खेला नहीं है, इनका नील बटे सन्नाटा है इस ग्राउंड पर, पहली बार खेलेंगे, देखेंगे कैसा करेंगे। उसके अलावा इस बात बात करते हैं आज के लिए जो हमारे इस वेन्यू पर प्लेयर्स अच्छा खेलते हैं। सबसे पहला नाम आता है जोश बटलर का, 21 इनिंग 646 रन और एवरेज भी 40 का है, तो डेफिनेटली आपके लिए कैप्टन ऑप्शन ये बनते हैं। उसके बाद में इधर से विन मैडसन, विन मैडसन का ना इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड तो अच्छा है, 33 का एवरेज है, तो अगर बैटिंग आ गई तो रन बनाने की उम्मीद पूरी रहेगी, बट बैटिंग आनी चाहिए। वापस ऐसा ना हो फिल और जोश बटलर खेल गए और बैट्समैन को बाहर ही भगा दिए, लाइक बैटिंग में इंक्लूड ही ना करे, पूरा एकदम नीचे भेज दिया इनको, तो वो एक दिक्कत है। अदरवाइज विन मैडसन वेन्यू के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो काफ़ी बेहतर पिक आपके लिए है। और ग्रैंड लीग में as a captain vice captain भी आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि पहले मैच में जो उन्होंने बैटिंग की ना तो काफ़ी सही दिख रहा है। तो उसके बाद में फिल सोल्ट है, दस इनिंग दो सौ साठ, एवरेज है छब्बीस का। और उसके बाद में कोलिन एकरमैन है, छः मैचेस में एक सौ सतहत्तर इन्होंने भी बनाए हैं। उसके बाद में टॉम बेंटन तीन मैच एक सौ सैंतीस, एक स्कोर है सेवेंटी वन का, एवरेज है फोर्टी फाइव का। हालांकि मैं बेंटन को हटाने वाला था, ठीक है, जब तक मैंने लाइक वेन्यू रिकॉर्ड्स नहीं देने देखे थे मैं बेंटन को हटाने वाला था, बट अभी है थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी मानता हूँ। उस टाइम पर मैं सौ परसेंट श्योर था कि मैं हटाऊंगा, बट अभी देखो आपने वेन्यू देख लिया है, मैंने भी स्टैट्स बनाते वक्त वेन्यू देखे तब दिमाग में आया कि बेंटन रख सकते हैं। अगर मैनेज कर पाया मैं टीम में तो बेंटन को मैं ज़रूर लेकर चलूँगा इधर से। उसके बाद में बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन से विकेट्स की, ठीक है। विकेट्स की जब बात करें तो उस केस में आता है मैट पार्किंसन सबसे ऊपर, तीस इनिंग में forty nine wickets. Last time भी जब इस ग्राउंड पर खेला तो एक विकेट निकाल गया था। उसके बाद में टॉम हार्टले उन्नीस इनिंग अठारह विकेट के साथ में है। देन आता है रिचार्ड ग्लीसन दस इनिंग पंद्रह एंड उसके बाद में कोलिन एकरमैन का बैटिंग से भी ठीक था रिकॉर्ड और बॉलिंग से भी पांच मैचेस में छः विकेट इसने निकाल रखे हैं। मतलब अगर बॉलिंग से देखा जाए तो आपका उसमें मैट पार्किंसन, टॉम हार्टले भी एक डिसेंट है। हालांकि मैचेस इतने विकेट नहीं है टॉम हार्टले के, बट जहाँ तक मेरे को लग रहा है आज के लिए काफ़ी बेहतर बनेगा। टॉम हार्टले, मैट पार्किंसन आपके लिए बेहतर बनते हैं। ग्लीसन अगर खेलता है तो हालांकि खेलने के चांसेस कम रहेंगे, क्योंकि अगर वो सेफ होता, लाइक मान लो अगर वो सही होता ना, इंजर्ड वगैरह नहीं होता, उसको खिला लेते, अच्छा बॉलर है, एटलीस्ट लाइक ट्राई कर ही सकती थी टीम, बट अभी के लिए है नहीं तो मान लेते कि नहीं खेल रहा है। हेड टू हेड की बात की जाए तो एक ही हुआ है जिसमें Manchester ओरिजिनल्स जीत गई थी। अब आते हैं आज के लिए जो हमारे देखने को मिल जाते हैं क्या प्लेयर मैचअप्स एंड बैटल्स, तो उनके ऊपर जब आए तो फिल सोल्ट अगेंस्ट क्रिचली ग्यारह बॉल में दो बार आउट हो चुका है। Wayne Madsen against Jack Ball बारह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। बेन डकेट की बात की जाए, ये अगेंस्ट टॉम हार्टले उन्नीस बॉल में तीन बार, ये एक डेफिनेटली अच्छा मैचअप रहेगा Ben Duckett against Tom Hartley का। जो क्लार्क अगेंस्ट एकरमैन पंद्रह बॉल में दो बार, पट अगेंस्ट टॉम हार्टले बीस बॉल बत्तीस रन और ये भी दो बार आउट हो चुके हैं। बात की जाए लुइस डिप्लोय की तो ये भी अगेंस्ट मैट पार्किंसन उनतीस बॉल छप्पन रन और दो बार आउट हो चुके हैं। आई थिंक डकेट और क्लार्क के लिए खतरा बनने वाला है इधर से टॉम हार्टले, वेन मैडसन के लिए खतरा बनेगा इधर से जैक बॉल। बाकी ज़्यादा कुछ देखने लायक है नहीं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कीजिए, अब स्मॉल लीग जो भी लोग खेलना चाहते हैं, वैसे मैं सजेस्ट इतना कर नहीं रहा हूँ, बट जो भी लोग खेलना चाह रहे हो स्मॉल लीग, लाइक आप रिस्क ले सकते हो, आपको ज़्यादा बड़ी दिक्कत है नहीं रिस्क की कि चलो रिस्क काम नहीं किया तो काम चल जाएगा। तो उस केस में आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो आप ये कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। Buttler as a captain, Russell को या तो एज अ वाइस कैप्टन बनाओ या कुछ भी मत बनाओ, ठीक है। कैप्टन तो मैं उतना सजेस्ट करूंगा नहीं, वाइस कैप्टन के लिए बेन डकेट, ये तीन अच्छे हो सकते हैं। अगर आप जा रहे हो फिल सोल्ट के साथ में भी ट्राई जरूर कर सकते हो, बट जहाँ तक मैं जानता हूँ वो इतना कंसिस्टेंट है नहीं कि उसने दो इनिंग अच्छी खेली और वो तीसरी में भी चल जाए, ठीक है। इस वजह से फिल सोल्ट के ऊपर मेरे को इतना भरोसा नहीं है। बाकी टीम में ज़रूर रखेंगे, बट कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाऊंगा मैं इधर से फिल सोल्ट को। ग्रैंड लीग की बात की जाए, ग्रैंड लीग के लिए तो जो क्लार्क एज अ कैप्टन, इधर से जैक बोल मेरे पास में एज अ कैप्टन है, और टॉम हार्टले जिनका आज हमने इतना गुणगान किया है वो है मेरे एज अ कैप्टन चॉइस। तो ये है हमारी ग्रैंड लीग के लिए captain vice captain. Differential players कौन से थे वो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन के टाइम पर बता ही दिए थे। अब आ जाते हैं आज के गिव अवे के ऊपर। तो गिव अवे की आज के लिए बात की जाए कि आज के लिए गिव अवे क्या रहेगा, ठीक है। तो आप मेरे को ये बता सकते हो कि आज के लिए हाईएस्ट जो लाइक हाईएस्ट फैंटेसी पॉइंट्स जो है Manchester ओरिजिनल्स की तरफ से कौन सा प्लेयर स्कोर करने वाला है, highest fantasy point Manchester Originals की तरफ से लाइक कौन स्कोर करने वाला है, उस प्लेयर का नाम आपको पूरा लिखना है, ठीक है। ऐसा ना हो कि आप जोश बटलर को जे बटलर लिखकर चले जाओ, जोश बटलर ही लिखना, सैम हैन को एस हैन नहीं सैम हैन लिखना, ठीक है। तो ये आपके पास में आज के लिए रहेगी सारी चीज़ें। बाकी सैम हैन दूसरी टीम में, ऐसा मत बोल देना मेरे को कि तुमने लाइक गलत नाम ले लिया, सिर्फ एग्जाम्पल था। तो ये है आपके लिए गिव का क्वेश्चन कि आज के लिए Manchester ओरिजिनल्स की तरफ से सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट कौन देने वाला है, हाईएस्ट फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे, उस प्लेयर का नाम लिख देना कमेंट सेक्शन में। और प्लेयर का नाम पूरा, स्पेलिंग सही, साथ ही साथ कमेंट को एडिट मत करना, मल्टीपल कमेंट्स नहीं करना है, वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है। सिर्फ चार कंडीशन है, फुलफिल कर ही दोगे, बाकी मैं जीत भी जाओगे आप आराम से आज के लिए। बारह पंद्रह तो प्लेयर के नाम बताने हैं, ठीक है, उतने में तो ज़रूर जीत ही जाओगे। बाकी अब बात करते हैं विकेट कीपर की, जोश बटलर साथ ही साथ फिल सॉल्ट को मैंने रखा है। अब दो विकेट कीपर है, लाइक बेंटन को मिस किया क्योंकि ले नहीं पाओगे बेंटन को, बड़ा ही मुश्किल होगा तीन विकेट कीपर लेना, ठीक है। उसके बाद बैटिंग सेक्शन में क्लार्क है, डकेट है, वेन मेडसन को मैंने रखा है एज अ रिकॉर्ड के ऊपर कि फिल सॉल्ट अगर बीस तीस मारकर आउट हो जाता है तो वेन मेडसन को बैटिंग मिल जाएगी। उसके बाद में रसल है मेरे पास में, प्रीटोरियस है, पेन है, उसके बाद में जैक बॉल के ऊपर मैंने इस पर रिस्क लेकर चला हूँ, Matt Parkinson and then Fred Klaasen है। अब चेंजेस क्या कर सकते हो इस टीम में, आप फ्रेड क्लासन की जगह पर टॉम हार्टले के साथ में जा सकते हो, ठीक है, एक चॉइस वो हो गई है। आप वेन मैडसन की जगह पर सैम हैन को पिक कर सकते हो, आपके पास में एक चॉइस वो है। तो ये दो ऑप्शंस आपके पास में हो चुके हैं। और हाँ, ये जैक बॉल की जगह पर भी अगर जाना चाहो तो स्क्रिमशो आपके पास में है। ये तीन है आपके पास में ऑप्शंस। बेंटन का अभी के लिए नहीं रख रहा हूँ, फाइनल टीम में देखते हैं, अगर मैं उसको मैनेज कर पाया तो मैं डेफिनेटली उसको टीम में रखूंगा। बाकी फाइनल टीम वगैरह जो है वो Telegram Channel पर आपको देखने को मिल ही जाएगी। फटाफट से Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। एंड बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो बेल नोटिफिकेशन है उसको प्रेस करना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियो बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। आई होप आप लाइक काफ़ी अच्छी विनिंग करो। बाकी ऑल द बेस्ट, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।